दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, ये कल ही आई हुई न्यूज़ है और ये न्यूज़ हमें बताती है कि जो सभी BRICS देश है वो De-Dollarisation के ऊपर सहमत नहीं है। दोस्तों, मैं ये आपको वीडियो के अंदर सोर्स के साथ दिखा रहा हूं कि ये न्यूज़ कहां से आई है। आप देख सकते हो चाइना की जो ये न्यूज़ एजेंसी है वहीं से ये न्यूज़ आई है। तो अगर चाइना ये न्यूज़ को प्रिंट कर रहा है तो इसका कुछ तो इम्पोर्टेंस ज़रूर होगा। ये न्यूज़ हमें क्लियरली बताती है कि रशिया का जो De-Dollarisation का प्लान है वो प्लान से सभी BRICS देश सहमत नहीं हैं। अगर आपको पता है तो चाइना भी De-Dollarisation के अंदर सबसे महत्वपूर्ण कंट्री है और चाइना भी De-Dollarisation के बारे में भी बोल रहा था। तो अगर चाइना की न्यूज़ एजेंसी ही ये न्यूज़ छाप रही है कि सभी देश De-Dollarisation के ऊपर सहमत नहीं है तो ये न्यूज़ का कुछ तो इम्पोर्टेंस होना चाहिए। दोस्तों, मैंने De-Dollarisation के ऊपर एक स्पेशल वीडियो भी बनाया था, जो वीडियो के अंदर मैंने आपको दिखाने की कोशिश की थी क्या सच में De-Dollarisation हो रहा है। मैंने वो वीडियो के अंदर आपको क्लियरली दिखाया था कि अभी भी दुनिया की सारी कंट्रीज उसी तरह से BRICS Countries भी अमेरिका के यूएस ट्रेजरीज को खरीद रहे हैं और उसके सामने गोल्ड की खरीदारी बहुत ही छोटी है। मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि हमें लगातार बताया गया कि दुनिया के अंदर De-Dollarisation होने वाला है, BRICS Countries De-Dollarisation करने वाली है, मतलब डॉलर का इस्तेमाल कम होगा, डॉलर को रिजर्व से हटाया जाएगा, जिस वजह से डॉलर के अंदर एक बहुत ही बड़ी गिरावट आएगी। लेकिन दोस्तों, मैंने आपको पिछले कुछ दिनों के अंदर लगातार वीडियो बनाकर दिखाया है क्या De-Dollarisation सच में हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और आज जो ये न्यूज सामने आई है वो हमें यही बताती है कि BRICS Countries के अंदर ही अभी सहमति नहीं है कि De-Dollarisation करे कि नहीं करे। ये न्यूज हमें क्लियरली बताती है कि रशिया के De-Dollarisation के प्लान से सभी BRICS देश सहमत नहीं है। उसी तरह से BRICS Countries ने कोई भी 40% वाली गोल्ड वाली करेंसी भी लॉन्च नहीं की। और हमने ये देखा भी कि सेंट्रल बैंक की गोल्ड के अंदर खरीदारी ये साल लगातार गिर रही है और ये अगस्त 2024 में उन्होंने सिर्फ 8 टन गोल्ड को खरीदा है। तो दोस्तों, मेरा सिर्फ इतना कहना है कि गोल्ड के अंदर पहले ही एक बड़ी तेजी बनी है। गोल्ड किस तेजी से ऊपर आया है ये सबको पता है, तो मैं इन लेवल्स के ऊपर नई इन्वेस्टमेंट करना नहीं चाहता हूं। जैसे कि मैंने बताया है कि ये बार समय डिफरेंट हो सकता है, लेकिन दोस्तों मैं अभी भी कॉशन हूं और मेरा नजरिया अभी भी खरीदारी का नहीं है।
जब भी खरीदारी का नजरिया होगा आपको वीडियो से पता चल जाएगा। इन लेवल्स के ऊपर मेरी कोई भी इन्वेस्टमेंट की सलाह नहीं है। वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको सिर्फ यही बताना चाहूंगा कि कृपया मेरे वीडियोस को देखकर कोई भी ट्रेडिंग ना करे। मैंने कभी भी आपको ट्रेडिंग की कोई भी सलाह नहीं दी है।